हाय एवरीवन, मैं आ गया हूँ साइड पे अभी और मैं आया हूँ इधर काम देखने, थोड़ा हाईवे का हाईवे का कितना काम हो गया है, कितना कटिंग हो गया है और कितना कटिंग करना बाकी है। और इधर भी मेरा कुछ काम था, इधर देखना था कितना गाड़ी आया है, वो चेक करना था। चेक करके इसके लिए मैं आया तो थोड़ा मैं सोचा वीडियो भी बना लेता हूँ। इधर देखिए फीलिंग नहीं आ रहा था, इधर कटिंग आ रहा था, इधर पूरा पत्थर को कटिंग कर दिया। इधर बीच में हार्ड रॉक आ रहा था, उसको ब्लास्टिंग करके पूरा अभी थोड़ा थोड़ा जो बचा है वो ब्रेकिंग हो रहा है। और इधर लोडिंग भी चालू है। इधर गाड़ी देख रहे हैं एक्सवेटर लोड कर रहा है, गाड़ी भी खड़ा है। वो गाड़ी जो है ब्रेक डाउन हो गया है ज़्यादा दिन से। और इधर है अपना वायडक्ट जो कि स्लैब का काम चल रहा है। एक साइड का गटर लॉन्चिंग हो गया, दूसरे साइड का भी गटर लॉन्चिंग होगा, लेकिन अभी 25 प्लस 500 का जो गटर लॉन्चिंग है फ्लाईओवर का, वो एक साइड का कंप्लीट होने के बाद इधर फिर चालू होगा। इधर एक कैप बाकी है, तब तक वो कैप भी हो जाएगा। और इधर देखिए एक स्वेटर कुछ काम कर रहा है, उधर फिलिंग के लिए वो रास्ता बना रहा है गाड़ी जाने के लिए। और ये जो गाड़ी है बहुत ज़्यादा दिन से ब्रेक डाउन पड़ा है। और यहाँ पे है अभी कटिंग फिलिंग चालू है, अभी ये सब ग्रेडिंग करना बाकी, एक लेयर और बैलेंस बाकी है। ये रहा मेरा गाड़ी और ये बहुत चिंतित है, पता नहीं क्यों। और मैं अभी आ गया हूँ दोस्तों twenty five plus zero zero three पे। यहाँ पे एक बार लास्ट दो तीन दो तीन दिन पहले एक वीडियो डाला था जो मैं नीचे से दिखाया था। अभी मैं इधर आया था देखने के लिए, जेसीबी का काम कंप्लीट हो गया है तो इधर भी अप्रोच सलाई का काम का चालू करना है, लेकिन बारिश की वजह से देख रहे हैं कितना पूरा पानी भर गया है और सब जो सर्विस रोड है उसके ऊपर भी पूरा पानी भरा हुआ है, लेकिन व्यू अच्छा आ रहा है। और यहाँ का जो अभी क्या बोलते हैं क्लाइमेट भी अच्छा है। और वो देख रहे हैं पूरा पहाड़ को कटिंग कर कर के कर कर के इधर मिट्टी फिलिंग हुआ है। ये भी बोर एरिया था पहले, अभी ये बंद हो चुका है क्योंकि यहाँ का पूरा कटिंग फिलिंग हो चुका है, इसलिए यहाँ से अभी मिट्टी नहीं जा रहा है किधर भी, क्योंकि इधर से जाएगा तो बहुत डिस्टेंस ज़्यादा पड़ेगा तो टाइम लगेगा, इसके वजह से यहाँ से नहीं जा रहा है, दूसरा बोर एरिया से मिट्टी जा रहा होगा। लेकिन देखने में खूबसूरत लग रहा है यहाँ से।
मैं अभी थोड़ा स्लैब के ऊपर आ गया। अभी देखिए पूरा कंप्लीट हो गया है, जीएसबी का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी देखते हैं जीएसबी मिलेगा तो एक्सपेशन करवाएंगे, नहीं तो आज नहीं तो कल आरएफआई में डाल दे रहा हूँ आज चेकिंग के लिए। कल सुबह सुबह आके यही काम करना है। और दोनों साइड का हो चुका है, एल एच एस और आर एच एस। और ये देखिए नीचे से कितना पानी जा रहा है उधर। अभी थोड़ा कम हो गया है, बारिश जब चालू था बहुत ही स्पीड में पानी जा रहा था। और इधर का भी काम बस क्रैश बैरियर बाकी है। और ये देखिए जीएसबी का काम पूरा हो चुका है, डीएलसी बाकी है। डीएलसी की अभी नहीं होगा जब तक कि अप्रोच स्लैब और टर्मिनल स्लैब ख़त्म नहीं हो जाता। उसके बाद जीएसबी और डीएलसी करके डीएलसी करके उसके बाद पीक्यूसी करेंगे। अभी ये देखिए लेवल मशीन मैं ला दिया हूँ, अभी सेट करेंगे। सेट करके लेवल पहले चेक करेंगे, उसके बाद से कितना खोदना है कितना नहीं खोदना है वो फिर डिसाइड करके जेसीबी बुला के वो एक्सपेशन चालू करवाएंगे। अभी स्लैब के ऊपर बहुत सारा मटेरियल पड़ा है, इसको भी हटाना पड़ेगा, लेकिन जब तक ये पूरा काम कंप्लीट नहीं हो जाता ये हटा के कुछ फ़ायदा नहीं। और दूसरे साइड का जो है ए टू साइड का, वहाँ पे अभी सब ग्रेड का काम बाकी है और मिट्टी फिलिंग भी अभी बाकी है। एक दो लेयर मिट्टी फिलिंग बाकी है, दो लेयर सब ग्रेड करना बाकी है। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करें, मैं samrudhi expressway का पूरा अपडेट देता रहूँगा। और ये देखिए एंकर बीम का कंक्रीट चालू हो गया है। एंकर बीम का कंक्रीटिंग चालू है, जो कि मैं चैनल नंबर 24 प्लस 186 पे हूँ। और यहाँ पे एंकर बीम का अप्रोच स्लैब हो चुका है, टर्मिनल स्लैब के लिए एंकर बीम चल रहा है। और ये रहा अपना वाइब्रेटर, डीजल वाला वाइब्रेटर। और इधर जीएसबी भी मैं मंगा कर रख लिया हूँ, क्योंकि ये डिसेटरिंग होने के बाद इसमें मिट्टी नहीं डालना है। जीएसबी डाल के इसको लेवल करके फिर रोलिंग करके इसके ऊपर एंकर।
और ये देखिए जो टीएम देख रहे हैं आप लोग जा रहा है, उधर से भी रास्ता है हाईवे पे जाने के लिए, जो कि घोड़ेघाट गांव में जाता है। और पहले वो रास्ता था, इधर रास्ता नहीं था, अभी तो इधर भी हो जाएगा क्योंकि सर्विस रोड की वजह से इधर से भी लोग जाते आते हैं। और उधर से देखिए रेलवे ट्रैक के नीचे एक बीओपी है, उसके नीचे से वो रास्ता है जो घोड़ेघाट गांव में जाता है और घोड़ेघाट गांव के लोग हाईवे पे जाता है। और आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।